जय हिंद दोस्तों and welcome to NDA Smile. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं MHT-CET 2023 exam के बारे में। यहाँ पे हम आपके साथ एक GOOD NEWS शेयर करने वाले हैं, जिसके वजह से आपको जे जो भी कॉलेज चाहिए उस कॉलेज में आपको इजीली एडमिशन मिल सकती है। तो वो कौन सी GOOD NEWS है, इसके लिए आपको पूरा वीडियो को लास्ट तक देखना है, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है। तो दोस्तों जैसे कि आप सभी को पता है, जब भी आप एडमिशन प्रोसेस करते हो उसके पहले आपके पास कुछ नोटिफिकेशन आती है कि एग्जैक्टली आपके पास कितने एडमिशन्स के राउंड होते हैं। तो जैसे कि दोस्तों पिछले दो साल में दो ही राउंड हो रहे थे CAP ROUND के, बट दोस्तों पिछले साल CAP ROUND के तीन राउंड हुए थे। और दोस्तों साथ ही साथ अब जो सीईटी सेल है उसने जो रूल्स है उसे चेंज किया है, क्योंकि दोस्तों अब जो CAP ROUND होने वाले हैं वो इस साल के बच्चों के लिए कितने रहने वाले हैं। तो दोस्तों वो लगभग लगभग एज़ पर माय ओपिनियन आपके लिए भी अब तीन ही CAP ROUND रहने वाले हैं, जिसके वजह से आपको easily betterment, freeze, auto freeze के ऑप्शन बहुत ही आसानी से आप बेटरमेंट के लिए जा सकते हो। तो इसलिए दोस्तों आपके लिए अभी बहुत अच्छा चांस है कि आपको जो भी कॉलेजेस डालने हैं वो बहुत ही सोच समझ के समझ के आपको जो आपको प्रेफरेंस देना है उसे अच्छे तरीके से देना है, क्योंकि अब आपके पास तीन CAP ROUND है और तीन ही CAP ROUND में आपको कोई ना कोई कॉलेज अलॉट हो ही जाता है। तो इसलिए दोस्तों आपको क्या करना है, जब भी आप ऑप्शन फॉर्म फिलअप करोगे अब रिजल्ट के बाद, तो दोस्तों आपको बहुत ही सोच समझ के कॉलेज को आपको प्रेफरेंस देना है। तो इसलिए दोस्तों ये सीईटी सेल ने बहुत ही GOOD NEWS दी है कि इस साल के बच्चों के लिए भी CAP ROUND 3 होने वाले हैं, मतलब CAP ROUND 1 के बाद CAP ROUND 2, CAP ROUND 2 के बाद CAP ROUND 3, फिर उसके बाद दोस्तों कॉलेज डिसाइड करेगा स्पॉट राउंड। तो ये सब प्रोसेस होने वाली है दोस्तों। तो ये आप सभी के लिए बहुत ही GOOD NEWS है। तो दोस्तों अब आपको क्या करना है, आपके जितने भी कॉलेजेस आपको चाहिए आपको डालना है, प्रेफरेंस देना है, उस सभी कॉलेजेस का आपको लिस्ट बनानी है और उसे अच्छे तरीके से प्रेफरेंस देना है। ऐसा ट्राई करना है दोस्तों कि आपको CAP ROUND 2 या CAP ROUND 3 में जाने की दिक्कत ही ना आए, CAP ROUND 1 में ही अच्छा कॉलेज अलॉट हो जाए। तो इस तरह से आपको प्रिपेयर करना है अभी आपको ऑप्शन फॉर्म। तो दोस्तों अगर आपको कोई भी डाउट्स आता है तो आपको हमें कमेंट बॉक्स में बताना है, हम ट्राई करेंगे आपके क्वेश्चन का आंसर जल्दी से जल्दी देने का। तो दोस्तों मिलते इसी के साथ नेक्स्ट वीडियो में।